Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes again. और ये हो जाएगी आपकी आज की लास्ट क्लास, एटीन्थ ऑफ OCTOBER की लास्ट क्लास, यानी कि छठी क्लास CURRENT AFFAIRS की, रात को 10 बजे हमेशा की तरह। ठीक है, आपको पता है अब हमने स्टार्ट कर दिया है अपना मंडे टू फ्राइडे जो हमारा शेड्यूल चलता है, जिसमें सुबह 9 बजे आज आपकी दिव्या मैम ने सीडीपी की क्लास ली थी, जिसमें पियाजे एंड वाइगोट्स्की की क्लास थी, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और सुपर क्लास रही है। उसके बाद 12 बजे हिंदी की क्लास वी के सर ने ली है। 3 बजे आपकी क्लास मैथ्स की पृथ्वी सर ने, 6 बजे सत्यम सर ने साइंस की क्लास, और 9 बजे अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपकी रीजनिंग की क्लास ली है, जिसमें ऑल इन वन क्वेश्चन की एक मैंने नई सीरीज चलाई है, जिसमें हम एक ही टॉपिक को डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि रीजनिंग एक ऐसी चीज़ है कि जितने ज़्यादा जितने अलग अलग तरीके के क्वेश्चन हम करेंगे उतना ज़्यादा हमारा दिमाग खुलता चला जाएगा। और रीजनिंग में तो हमेशा कहता हूँ कहता हूँ कि जितनी प्रैक्टिस आप लोग करेंगे उतनी ज़्यादा बेटर है। ठीक है जी, तो ये हमारी CURRENT AFFAIRS रहेगी। एंड डियर्स, जैसे आप लोग CURRENT AFFAIRS की नोट्स प्रिपेयर कर रहे हैं, कुछ लोगों ने मुझे भेजे भी हैं व्हाट्सएप पे, मुझे बड़ा अच्छा लगा देख के जिस हिसाब से वो कर रहे हैं। तो इसी तरीके से मैं सोच के चल रहा हूँ कि बाकी साइंस, इंग्लिश जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हो रहे हैं, हिंदी वगैरह, वो भी आप इसी तरीके से कर रहे होंगे। कुछ बच्चे इंग्लिश के लिए पूछ रहे हैं कि सर इंग्लिश की क्लास नहीं हो रही, तो इंग्लिश के लिए मैं बता दूं आप लोगों को कि इंग्लिश क्लास सत्यम सर ही लेंगे, और सत्यम सर के पास अभी एक स्लॉट है जो साइंस में यूज कर रहे हैं, तो वो अपने आप स्विच करते रहेंगे, कभी साइंस कभी इंग्लिश। जब इंग्लिश की क्लास होगी तो आप लोगों को बता दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज की जो क्लास है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं, केंद्र सरकार ने हाल ही में एसबीआई का चेयरमैन किसे नियुक्त किया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, स्टार मैं कह रहा हूं सुपर स्टार क्वेश्चन है। ठीक है, Who has recently been appointed as the chairman of SBI by the central government? आप लोगों को पता होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हमारे देश का सबसे बड़ा बैंक है और विदेशों में भी इसकी शाखाएं फैली हुई हैं बहुत। और अब जो है दिनेश कुमार खरा को एसबीआई का न्यू चेयरमैन घोषित किया गया है, अपॉइंटेड किया गया है बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। तो इसका आंसर होगा दिनेश कुमार खरा। आपको बता दें केंद्र सरकार ने दिनेश कुमार खरा को एसबीआई का चेयरमैन नियुक्त किया है। वित्त मंत्रालय द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार दिनेश कुमार खरा का कार्यकाल 3 साल का होगा। उन्होंने रजनीश कुमार, ये ध्यान रखना है, उन्होंने रजनीश कुमार को रिप्लेस किया है। रजनीश कुमार ने हाल ही में अपने एसबीआई के 3 साल, उनका जो कार्यकाल था 3 साल का, वो पूरा किया है एसबीआई के साथ। तो ये ध्यान रखना है कि किसको रिप्लेस किया है, रजनीश कुमार को। और अब नए एसबीआई के चेयरमैन कौन है? दिनेश कुमार खरा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड लेते हैं फटाफट। हाँ जी, again a very super star question, super super duper star question, Nobel prize का क्वेश्चन है तो सुपर होगा ही। कल हमने मेडिसिन का पढ़ा था, आज हम पढ़ने वाले हैं फिजिक्स का, भौतिकी। ठीक है, फिजिक्स का। तो 2020 के भौतिकी के नोबेल पुरस्कार निम्न में से किन वैज्ञानिकों को सम्मानित किया गया है? Which of the following scientist has been awarded the Nobel Prize for physics in 2020? ठीक है, ये हट जाएगा इन 2020। तो भाई इसका आंसर अगर आपको बता दिया जाए तो इसका आंसर है आंसर डी, रोजर पेनरोस, राइहार्ड गेंजेल और आंद्रे गेज। ठीक है, ध्यान रखना है, इसका आंसर डी है। फिजिक्स में 2020 के जो नोबेल प्राइज मिले हैं वो मिले हैं रोजर पेनरोस को, राइनहार्ड गेंजेल को और आंद्रे गेज को। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको। बता दें अब इस साल भौतिकी यानी कि फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार रोजर पेनरोस, राइनहार्ड गेंजेल और आंद्रे गेज को दिया गया है। तीनों वैज्ञानिकों की खोज अंतरिक्ष में मौजूदा ब्लैक होल से जुड़ी हुई थी। तो ध्यान रखना है कि अलग-अलग खोज पे जो है नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, तो इनकी जो खोज थी वो किससे रिलेटेड थी? वो ब्लैक होल से रिलेटेड खोज थी। इस केस में इन्हें 2020 में फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार दिया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको लिख लेना अपने उसमें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री के पे चलते हैं आज के। Abu Dhabi investment authority ADIA Reliance समूह की कंपनी रिलायंस रिटेल में 1.2% हिस्सेदारी हासिल करने के लिए कितने करोड़ रुपए का निवेश करेगी? Abu Dhabi investment authority ADIA will invest how many crore rupees to acquire 1.2% stake in Reliance Retail और रिलायंस ग्रुप ऑफ कंपनी। आप लोगों ने देखा होगा ऐसे क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं रिलायंस के कि रिलायंस में जो है इन्वेस्टमेंट बढ़ती जा रही है बाहर के लोगों की, स्टेक जो है मतलब शेयर होल्डर जो है बाहर के देशों का, बाहर की कंपनीज का बढ़ता जा रहा है। तो ये खरीदे जाएंगे पांच हजार पांच सौ बारह पॉइंट पांच जीरो करोड़ में। ठीक है, और इसमें आ, आपकी जो आदिया कंपनी है अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी वो 1.2% की हिस्सेदारी हासिल करेगी। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ लेते हैं आज का। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, किस राज्य सरकार ने ग्रामीण इलाकों के लिए डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की घोषणा की है? Which state government announced digital service bridge programme for rural area? ये किया है आपका गुजरात ने। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। गुजरात सरकार ने ग्रामीण इलाकों के लिए डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की घोषणा की है। इस कार्यक्रम के अंतर्गत नागरिक पंचायत स्तर पर विभिन्न लोक कल्याण सेवाओं का लाभ उठा सकेंगे। डिजिटल सेवा सेतु को भारत नेट परियोजना के तहत भी शुरू किया जा रहा है, जो फाइबर नेटवर्क के माध्यम से ग्राम पंचायतों को जोड़ने की पहल है। गुजरात के गांवों को डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम के तहत 100 एमबीपीएस ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क से जोड़ा जाएगा। 100 एमबीपीएस की स्पीड देने की जो है तैयारी चल रही है कि कहां पे? गुजरात के गांव में। किसके माध्यम से? डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम के माध्यम से। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर फाइव। भारतीय खेल प्राधिकरण ने, यानी कि जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, साई भी जिसको कहते हैं, ने अपने सभी खेल प्रशिक्षकों से एक वर्ष में कितनी बार फिटनेस टेस्ट कराने को कहा है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आजकल न्यूज में बहुत चल रहा है। How many times has the Sports Authority of India asked its sports coaches to conduct fitness test in a year? जो वहां पे स्पोर्ट्स कोचेज होते थे उनको भी अब जो है फिटनेस टेस्ट अपना देना होगा, और ये बोला गया कि साल में आप लोग ट्वाइस यानी कि दो बार देंगे। भारतीय खेल प्राधिकरण ने अपने सभी खेल प्रशिक्षकों से एक वर्ष में दो बार फिटनेस टेस्ट कराने को कहा है। जांच रिपोर्ट उनकी व्यक्तिगत फाइलों में रखी जाएगी। फिटनेस टेस्ट आयु अनुकूलन स्वास्थ्य मानकों के आधार पर तय होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 सितंबर 2020 को फिट इंडिया संवाद के दौरान इन मानकों का उल्लेख किया था और उस पर अब साई अथॉरिटी ऑफ इंडिया अपना काम कर रहा है और उसने बता दिया है कि जितने भी आपके कोचेज हैं अलग अलग गेम्स के, उन्हें भी साल में दो बार अपना फिटनेस टेस्ट देना होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के अनुसार क्षतिपूर्वक उपकर यानी कि कंपनसेशन सेस से प्राप्त कितने करोड़ रुपए का वितरण राज्यों के बीच किया जाएगा? According to finance minister Nirmala Sitharaman, how many crore of rupees received from compensation cess will be distributed among the states. और ये दिया जाएगा आपको बीस हजार करोड़ रुपए का। ठीक है, बीस हजार करोड़ रुपए का जो है सेस, कंपनसेशन सेस, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 5 OCTOBER 2020 को कहा है कि कंपनसेशन सेस से प्राप्त बीस हजार करोड़ रुपए का वितरण राज्यों के बीच किया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा है कि जीएसटी परिषद ने जून 2022 के बाद भी क्षतिपूर्ति उपकर, उपकर यानी कि कंपनसेशन सेस जारी रखने का निर्णय किया है। सीतारमन ने कहा है कि चौबीस हजार करोड़ रुपए का आईजीएसटीआई उन राज्यों को दिया जाएगा जिन्हें पहले कम मिला था। इसे अगले हफ्ते जारी कर दिया जाएगा। ठीक है ना, ओके जी, ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ पे। हाल ही में किस देश ने supersonic missile assisted release of torpedo का सफल पूर्वक प्रशिक्षण किया है, परीक्षण किया है? Recently which country successfully tested supersonic missile assisted release of torpedo? ये किसने किया है? ये किया है जी हमारे भारत ने। ठीक है, आपको देख, आप देख रहे होंगे कि कई सारे क्वेश्चन जो हैं मिसाइल्स पे और जो आपका डीआरडीओ है उस पे आ रहे हैं। रक्षा अनु, अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने उड़ीसा तट से दूर व्हीलर द्वीप से supersonic missile assisted release of torpedo का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इस परीक्षण में हाइब्रिड तकनीक को शामिल किया गया है जो वर्तमान प्रणाली को अपग्रेड करने में मदद करती है और मारक क्षमता को भी बढ़ाती है। स्वदेशी रूप से विकसित स्मार्ट टॉर्पीडो प्रणाली देश की समुद्री राजनीतिक सीमाओं को मजबूत करने में एक अहम योगदान निभाने वाली है और इसको जो है पनडुब्बी वगैरह जितने भी है उनमें भी लगाया जा सकता है बहुत ही ज्यादा इजीली तरीके से। ठीक है जी, ये हो गया question number seven. Question number eight देखते हैं अपना आज का।
भारत वर्तमान में किस देश के साथ हल्के वजन के टैंकों का अधिग्रहण करने के लिए वार्ता कर रहा है? India is currently negotiating which with which country to acquire light weight tanks, और ये कर रहा है जी रूस के साथ, ठीक है। अब आप ये देखो हम कितना ज्यादा अपना फोकस जो है इस टाइम डिफेंस पे कर रहे हैं, पानी से लेके ग्राउंड तक यानी कि लैंड तक। और आपको पता होगा कि, आ, अगर मैं आसमान की बात करूं तो राफेल जस्ट अभी आया है, तो तीनों उसमें एयर की बात करें, लैंड की बात करें या आपकी, आ, वाटर की बात करें, तीनों जगह पे इंडियन, आ, जो, आ, आपकी गवर्नमेंट है वो बड़े ही मुस्तैदी से काम कर रही है और अपने खेमे में अच्छे अच्छे हथियार, अच्छी अच्छी चीजें जोड़ती जा रही है, ठीक है जी। चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं नाइन्थ। विश्व कपास दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? World cotton day is observed on which of the following day. Simple सा याद रखो भाई, सात जो है, आ, सात OCTOBER को मनाया जाता है, ठीक है। और पहली बार जो है विश्व, आ, कपास दिवस वो 2019 में मनाया गया था, यानी कि इस साल जो है वो दूसरा ही मनाया जाएगा। सिंपल सा याद रखना है, सात OCTOBER इसका आंसर है और लास्ट ईयर से ही ये स्टार्ट किया गया है। आज का ले लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की एक सौ इक्यावनवीं जयंती पर देश के सभी स्कूलों और आंगनबाड़ियों केंद्रों में स्वच्छ पेयजल आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए कितने दिन के अभियान का शुभारंभ किया है? How many days campaign has been launched by the Union Minister of Water Power to ensure clean drinking water supply in all schools and Anganwadi centers of the country on the 151st birthday anniversary of Mahatma Gandhi? और ये इन्होंने लक्ष्य रखा है अपना सौ दिन का, ठीक है। तो भाई ये है आज के आपके CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चंस। इसी के साथ आज का हमारा जो, अ, दिन है वो समाप्त होता है छह क्लासों के साथ। अच्छा दिन रहा आज का, सारी क्लासें बड़ी अच्छी रही। तो फीडबैक जो है डेली आप CURRENT AFFAIRS की क्लास में मुझे दे दिया करो कि आपका क्या रहा है। और भाई, आ, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर पीडीएफ जो है, आ, भेज दो CURRENT AFFAIRS की, नहीं भेजूंगा, मेरे पास होती हैं लेकिन नहीं भेजूंगा। अगर भेज दिया तो आप नोट्स नहीं बनाएंगे, मेरे को बनवाने हैं आपके हाथों से नोट्स। पता है प्रॉब्लम क्या है, आप पढ़े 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 ही बोलूंगा, आप लेटे रहते हो, पढ़े रहते हो और देखते रहते हो। भाई जब तक आप हाथ पैर नहीं चलाओगे ना, अपने नोट्स नहीं बनाओगे, वो वाली बात नहीं आएगी और हमें वही वाली बात लेके आनी है, ठीक है। चलिए friends, that's all for today. Morning फिर अपना नौ बजे सीडीपी क्लास रहेगी आपकी दिव्या मैम की, वहां से स्टार्ट करेंगे फिर से अपना दिन। Bye everyone, take care.